नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज बात करेंगे कि जो sensor होते हैं, जो sensor का आउटपुट होता है या जो sensor होता है उसका वर्किंग जो होता है, जो PNP NPN type पे काम करता है। सारे sensor दो ही type पे काम करते हैं, PNP और NPN type के। तो दोस्तों आज बात करेंगे कि जो sensor में PNP और NPN होता है क्या होता है, क्यों होता है, PNP NPN की क्या ज़रूरत है, तो इस विषय बात करेंगे दोस्तों। तो वीडियो के साथ बने लास्ट तक, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल बेल नोटिफिकेशन प्रेस कर लीजिएगा। तो शुरू करते हैं दोस्तों वीडियो। तो आप देखेंगे दोस्तों, चाहे वो प्रॉक्सिमिटी sensor हो, चाहे वो मेटल sensor हो, आपका photoelectric sensor हो या अल्ट्रासोनिक sensor हो या कोई भी sensor हो, जिनका आउटपुट जो होता है वो या तो P होगा या N होगा। यानी कि अगर आउटपुट देखा जाए तो या तो पॉजिटिव होगा या नेगेटिव होगा। अब पॉजिटिव निगेटिव होता कैसे है, तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि जो sensor होते हैं इनके वायर कितने होते हैं। अगर कोई भी sensor है, सपोज that किसी में आपको तीन वायर मिल जाएंगे, किसी में चार वायर मिलेंगे और किसी में पांच वायर मिलेंगे। अब जो आपके तीन वायर हैं, तीन वायर में आपको ब्राउन, ब्राउन, दूसरा रहेगा आपका ब्लू और ब्लैक। एक और sensor होता है जिसमें होते हैं आपके, वो भी तीन वायर का ही होता है, उसमें होते हैं आपका रेड, ब्लैक और ग्रीन। बाकी ये जो चार वायर और पांच वायर वाले sensor है, इनसे बाद में बात करेंगे, फिलहाल अभी हम तीन वायर वाले sensor पे बात करते हैं। तो तीन वायर वाले जितने भी sensor होते हैं इनका जो है, जो आउटपुट है, अगर आपका ब्राउन, ब्लू और ब्लैक है तो ब्लैक आउटपुट होगा, ब्लैक होगा वो आउटपुट होगा। अगर आपके sensor का रेड, ब्लैक और ग्रीन है तो यहाँ पे ग्रीन आउटपुट होगा, यहाँ पे जो है ये जो ग्रीन है ये आउटपुट होगा। अब ये हो गए हमारे sensor के वायर। दुनिया में आप कहीं भी जाएंगे, कोई भी sensor देखेंगे तो आपको जो है यही कलर के से वायर मिलेंगे। ये जो चार वायर और ये पांच वायर है, ये भी sensor होते हैं, इनमें भी तीन वायर यही होते हैं, बाकी दो वायर अलग होते हैं, एक वायर अलग होता है, उसका वर्क अलग होता है। तो अभी दोस्तों हम बात कर रहे हैं सिर्फ इन सेंसरों के बारे में। इसमें क्या होता है, ये sensor आपका PNP type का भी हो सकता है और NPN type का भी हो सकता है। कुछ सेंसरों के ऊपर लिखा होता है PNP और NPN, उन पे एक चीज़ और भी लिखा होता है। अगर PNP NO है तो PNP NO लिखा होगा, NPN NO है तो NPN NO लिखा होगा, PNP NC है तो PNP NC होगा और NPN NC है तो NPN NC लिखा होगा। तो अब जैसे मान लीजिए अगर कोई आप PNP PNP NO पे काम कर रहे हैं तो PNP NO में क्या होगा, जो आपके वायर हैं सपोर्टेड ब्राउन, ब्लू और ब्लैक हैं, तो जो ब्राउन है ये आपका पॉजिटिव है, जो जो आपका ब्लू है, जो आपका ब्लू है ये निगेटिव है, और ब्लैक है ये आउटपुट है। अब ये आपका पी, आपका पी भी हो सकता है और एन भी हो सकता है। वो आपका अगर सेंसर पर लिखा होगा तो आप समझ जाइए, वरना आप चेक करके भी पता लगा सकते हैं कि आपका sensor PNP है या NPN है, या आपकी नीड के हिसाब से आप सेंसर को सिलेक्ट कर सकते हैं कि आपको PNP चाहिए कि NPN चाहिए। तो दोस्तों वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा, इसलिए हम शॉर्ट में समझा रहे हैं कि जब भी आप मतलब कोई भी सेंसर चेक करें तो जब भी आप सेंसर को चेक करेंगे तो आप ब्राउन और ब्लू पे सप्लाई दे देंगे। सपोज that आपके पास जो सेंसर होते हैं ये होते हैं आपका 10 वोल्ट से लेके 30 वोल्ट तक। ये जो है ये काम करते हैं 10 वोल्ट से लेके 30 वोल्ट तक। आप जो है इसमें 10 वोल्ट से लेके 30 वोल्ट के बीच में कोई भी सप्लाई देंगे उतना आउटपुट आपको मिल जाएगा। आप अगर 10 वोल्ट दे रहे हैं तो सेंसर का जो आउटपुट है वो 10 वोल्ट देगा, अगर 30 वोल्ट दे रहे हैं तो 30 वोल्ट देगा, अगर 24 वोल्ट दे रहे हैं तो 24 वोल्ट। अब 10 वोल्ट से लेके 30 वोल्ट होता क्यों है? क्योंकि ज़्यादातर दो सप्लाई चलती हैं। आप देखेंगे तो 12 वोल्ट और 24 वोल्ट आपको दो ही सप्लाई मिलेंगी। तो अब 12 वोल्ट से अगर आपको कोई चीज़ चलानी है तो भी आपका ये सेंसर काम करेगा, 24 वोल्ट से ऑपरेट करनी है तो भी ये सेंसर काम करेगा। इसमें सेंसर चेंज करने की जरूरत नहीं है। अगर आपका सप्लाई 12 वोल्ट है तो 12 वोल्ट से भी चलाएंगे आप, 24 वोल्ट है तो 24 वोल्ट से भी चलेगा ये। अच्छा, अब इसके बाद हम बात करते हैं कि इसको कैसे चेक करेंगे कि हमारा सेंसर PNP है कि NPN है। अगर सेंसर के ऊपर लिखा हुआ है तो, तो आप पढ़ लेंगे, अगर नहीं लिखा हुआ है तो कैसे पता करेंगे कि सेंसर PNP है कि NPN है। उसके लिए आप क्या करेंगे, सब सपोर्ट that ये तीन वायर हो गए आपके, ये आपका ब्राउन, ये आपका ब्लू और ये आपका ब्लैक, या जैसे हमने ये बताया आपका रेड, ब्लैक और ग्रीन। तो इसमें क्या होगा कि इस पर आप पॉजिटिव देंगे, इस पर आप निगेटिव दे देंगे, और यहाँ से जो आउटपुट मिलेगा, जो आपको आउटपुट मिलेगा सेंसर वही है। अगर आप यहाँ पे पॉजिटिव दे रहे हैं, यहाँ पे निगेटिव दे रहे हैं और यहाँ पे आपको निगेटिव मिल रहा है तो ये सेंसर आपका NPN है। अगर आप यहाँ पे पॉजिटिव, यहाँ पे निगेटिव और यहाँ पे आपको P मिल रहा है, अगर पॉजिटिव मिल रहा है तो ये सेंसर PNP है। ये तो क्लियर हो गया। अगर लिखा नहीं है तो इस तरीके से आप चेक कर लेंगे, अगर लिखा हुआ है तो उस हिसाब से आप खुद पढ़ के भी पता चल जाएगा। अगर आपका सेंसर PNPNO है, अगर आपका सेंसर PNPNO है अगर आपका sensor जो है PNP NO है तो कैसे पता चलेगा PNP NO? तो जैसे आप सप्लाई देंगे और सेंसर के सामने हाथ लगाएंगे, सपोर्टेड ये कोई सेंसर है, ये सेंसर है, इसको यहाँ पे कोई चीज़ आपने रख दिया और ये सेंसर के पीछे की लाइट, यहाँ पे एक indicator होता है, indicator अगर ऑन हो गया और आउटपुट निकला तो ये हो गया आपका PNP NO। और अगर सप्लाई देते ही आगे कोई भी कोई भी प्रोडक्ट या कुछ भी नहीं लगा हुआ है और सेंसर आपका ऑलरेडी ऑन हो गया तो वो होगा आपका PNP NC। और जैसे इसके सामने कोई भी चीज़ लगाएंगे आप तो ये जो है ये लाइट बंद हो जाएगी और ये आउटपुट बंद हो जाएगा। तो ये सेंसर क्या होगा, यानी कि ये PNP NC है। NC पहले सप्लाई देगा प्रोडक्ट आने के पहले, और जो NO होगा वो कोई कोई भी प्रोडक्ट लगाओगे इसके सामने तो वो ऑन होगा। तो दोस्तों इस तरह से आप जो है PNP और NPN की पहचान कर सकते हैं। अगर आपके पास मतलब बिना लिखा हुआ सेंसर है, बहुत सारे सेंसरों पर लिखा होता है, बहुत बारीक बारीक लिखा होता है, बहुत सारे सेंसरों पर नहीं लिखा होता है, तो इस इस तरह से आप चेक करके भी पता कर सकते हैं कि आपका sensor PNP है कि NPN है। और सप्लाई सप्लाई बारह से बारह वोल्ट से लेकर चौबीस वोल्ट आपको मिलती ही मिलती है। और अगर जो सेंसर की सप्लाई की बात करें तो वो 10 वोल्ट से 30 वोल्ट तक ऑलरेडी रहता है। इसके बीच में आप जितनी सप्लाई देंगे उतना ही आउटपुट वो निकाल के आपको दे देगा। अगर रिक्वायरमेंट आपको PNP NPN की ज़रूरत कहाँ से आई, अगर आपको PNP और NPN की बात करें तो PNP NPN आपको कहाँ से आई, तो आपकी नीड होती है। जैसे मान लीजिए कोई PLC है, अब PLC को जो है, जो PLC का कॉमन पॉइंट है, जो आपकी मान लो कोई PLC है, PLC का जो कॉमन है, अगर PLC का कॉमन पॉइंट जो है पॉजिटिव है तो वहाँ पे आपको जो है सारे निगेटिव आउटपुट देने पड़ेंगे। जो सेंसर के हैं, जो सेंसर से जो भी जितने भी आएंगे वहाँ पे आपको जब पॉजिटिव कॉमन हो गया तो यहाँ पे जो है निगेटिव देंगे तभी वो सिस्टम ऑपरेट होगा। और अगर यहाँ पे निगेटिव है, सपोर्ट रेट आपका कॉमन निगेटिव है, तो यहाँ पे आपको पॉजिटिव देना पड़ेगा। पॉजिटिव निगेटिव का कॉम्बिनेशन बनेगा तभी जो है आपका सिस्टम ऑपरेट होगा। तो जो पॉजिटिव निगेटिव का जो कम वो होता है, जो ज़रूरत होती है अपने को, वो यहीं से होती है कि जो हमारा सिस्टम है, हम जो चीज़ यूज कर रहे हैं तो वो हमारा पॉजिटिव है, मतलब पॉजिटिव ऑपरेशन है या निगेटिव ऑपरेशन है। दोस्तों अगर मान लीजिए कि आपका PNP sensor लगा हुआ है, PNP ख़राब हो गया और आपको NPN आपके पास पड़ा हुआ है, तो आप NPN भी लगा सकते हैं और उसका ऑपरेशन भी कर सकते हैं। उसमें क्या है कि आपको एक रिले लगाना पड़ेगा और उसका उस विषय में मैं बाद में वीडियो बनाऊंगा कि आपके पास अगर NPN sensor है और आ, आ, वो ख़राब हो गया और आपके पास NPN sensor नहीं है, PNP लगाना है वहाँ पे, तो उस विषय पर कैसे, मतलब उसको कैसे यूज करेंगे आप। तो मुझे उम्मीद है दोस्तों कि इस वीडियो में भी लाइक कमेंट करेंगे आप लोग। अगर कोई क्वेरी हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर करिएगा। बाकी जो भी आपका सेंसर है वो दो ही टाइप पे काम करते हैं, PNP और NPN। और बाकी जो है इनमें भी आपका जो सपोर्टेड आपका PNP NO और PNP NC दोनों होते हैं। सेम ऐसे ही NPN NO और NPN NC भी होते हैं। अब दोनों का वर्क अलग अलग होता है। कहीं पे हमें पहले आउटपुट चाहिए और कहीं पे हमें प्रोडक्ट लगाने के बाद आउटपुट चाहिए। तो आज के डेट में सबसे ज़्यादा जो सेंसरों का यूज हो रहा है वो ऑटोमेशन के लिए हो रहा है और ऑटोमेशन के मामले में बहुत ही बेहतर वर्क कर रहे हैं। आप देखेंगे जो प्रॉक्सिमिटी सेंटर में जो मेटल सेंसर है ये सबसे ज़्यादा आजकल बाइकों में लग के आ रहा है। बाइकों का जो सिंगल स्टैंड होता है वहाँ पे नीचे लगा होता है। जो बाइकों में बाइकों का जो सिंगल स्टैंड होता है वहाँ पे जो सेंसर लगा होता है वो प्रॉक्सिमिटी सेंसर ही होता है, एक तरह मेटल सेंसर ही होता है। जहाँ पे जैसे आप कोई मेटल लगाएंगे तो वो क्या होगा, उसको सेंस करेगा और एक आउटपुट जनरेट कर देगा। तो इसी तरह से तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो में भी लाइक कमेंट करेंगे और अगर वीडियो लाइक वीडियो पसंद आए तो दोस्तों के साथ भी शेयर करिएगा। तो इस वीडियो में यहीं तक, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।